मिनिमम योग के अभ्यास में चलो आपको ले चलते तो मिनिमम योगा भ्यास में व्यायाम कितना कर लो इसको आमने योगी जोगिंग नाम दिया इतना तो सब कर लेंगे लंबे लंबे श्वास लो तो यह सब कर लेते हैं लंबे लंबे शास लेते हैं कई तरह की व्यायम और व्यायम क्यों आवश्यक है मोटापा, बीपी, शूगर, कॉलिस्टॉल, गैस, कब्ज, असिडिटी, लाइफस्टाल, डिजीज, बहुत हो रही है बोडी का मैटमलेजम गडबर हो जाता है और मैटमलेजम जब गडबर होता है तब फिर कई तरह के विकार हमें आघेरते तो यायाम करने से लंबे लंबे शास लेते रहो ये पहला अभ्यास फिर ये दूसरा अभ्यास है अब दूसरे अभ्यास में फिर पूरा हाथ पर खुडने लगता है अब जब बड़े बुजर्ग ऐसे ऐसे ही कर लेगे जिन से जितना पन पाए उतना ही तो करना है ना अब इतना ही कर लेंगे वो भी बहुत है यह मिनिमम बड़े बुजर्गों के लिए अजयाने के लिए यह बारा भ्यास है योगिक जोगिक के लिए जो कनानी यह किसी को भी चाहिए ऐसे ऐसे कर लो चाहिए ऐसे ऐसे कर लो और एक अग्रिचित प्रसंद चित रहना है तीसरा भ्यास बुटना उठाओ चाहती से लड़ा लगाओ और फांश्ट करना है तो थोड़ा ऐसे फुदक फुदक के और ज्यादा फांश्ट करना है तो ऐसे जिससे जैसा बन पाए जैसा हम बार बार जीते हैं जीवन वो हो जाता है हमारा स्वभाव जो हम बार बार करते हैं वो क्या हो जाता है बोलो हमारा बार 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 बुशा करने से बुशे वाला बार बार निंदा करने से निंदा वाला बार बार द्वेश करते हैं तो द्वेश करने वाला बार बार देर से उठेंगे तो देर से उठने का और बार बार योग करेंगे तो योग करने का बार बार नाराज होते हैं तो नाराज होने को सबाव जाते हैं उनके जे मूड़ा उपर जूओ ना तो आम लगता है कि इसी आजने बार बार खुश रहने से खुश रहने का सभाइब है तो आमने तो एक बात पकड़ रखिया है कि बार बार अपने को अच्छा करना है इच्छा ना होने पर भी अच्छा करना इच्छा ना होने पर भी योगे, इच्छा ना होने पर भी अच्छे काम, इच्छा ना होने पर भी अच्छा खाना, इच्छा होने पर भी बुरा खाना दर्वान, यह आधा आधा, इतना तो सब कर लेंगे? आज तो अर्धू थे यूँ आने कोई थी पूरो बेशात होई तो आम पूरो बेशी से ऐसे जिससे जित्रा बन पाए अब इसे गड़ गड़ नहीं करना कुछ क्या कर रहे है कुछ ऐसे कर रहे यह नवू नवू नहीं कुछ कुले कुले हिला रहे एसे नहीं एसे करो जिससे जित्रा बन पाए तो देखो आपको अपने सामर्थे का ध्यान रखना है अपने सामर्थे के अकोडी आपको योगा भ्यास करना है जिसका जित्रा सामर्थे उत्रा कर लो दाये पैर पर ऐसे बेठो बायाचर की सिसी जाए फिर दोसरी और अरामर्थे कोरी बोड़ी के श्ट्राचे जिससे जित्रा बन पाए हिर आजए में हाइसा motion exactly पाँच दसबार एकी आफास है धुड़ी अरा dueर पहरों में टाइसा दो को सामी इसको फास्ट करना हो तो ऐसे कि रिलायक्स साथ अभ्यास होगे अब आठा इसको त्रिकोन असने कहते हैं अहाथ ऐसे उठाएं दया हो कोई भी अभ्यास पराणम करते हैं तो राइट साइड से प्राणम करते हैं इसी उनिफोर्मीटी बनी रहती है और कहीने कहीं से तुशुरू कर नहीं है तो दक्षिन स अच्छा मानते हैं अच्छा मानते हैं दयाच उठा लिए अधेशी उठा और अधेशी नीची यह वायात पर गुटने और बाद में टकने के पास पलो से धीरे धीरे करना पूरा साइड में जुकेंगे आगे की तरफ नहीं ऐसे पूरा पार्शो भाग देगे साइड में जुकना गुटने सीधे रखने दोनों हती उप्रवाला हाथ की सीधा थे लिए निचे क्यों आसे परे धीरे धीरे किया बाद में इसको फास्ट कर से इसी जितना बन पाए है प्रसन्न चित्त एक आगर चित्त हो करके उच्छा में जीना उच्छाही जीवन है आश और विशासी जीवन और निराशा ही मृत्यू है पुर्शार्थी ही जीवन और प्रमाद ही मृत्यू है लंबे लंबे गहरे शास अईसे फिर दोना हाथ पार्षबाववों कोणा हाथ धाए हाथ से बाई पर पूछे ये बाई हाथ उपड़ सामने अथिली ऐसे साथ करना ऐसे आराम आराम से करना लंबे लंबे शासां के साथ करना उपर वाले हाथ के अथिली को देखना एक एक अभ्यास को पांच पांच जजदस बार करें फिर ये पाद हस्तासन बोलते हैं हाथ उपर उठाए हाथ पूरे सीधी रहें लिए पूरे पीसे जाना पूरे आगे जाना ये तना हो से कि मतब इना हो से हो करो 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 कर दो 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 कि आए ऐसे पांच दस बार एके कप दास को परना तो फिरिद्धी आवे करते हैं थी दो कि दूमय लोमय सबस्क्राइब पाश्ट किया तो जिससे जितना हो पाए तो पचीश पचास बार ऐसे करना लास्ट बारमा फ्यास है तो रहा सामने एक तरफ हाथ होंगे उधरी कुले दूसरी तरफ पज़े अशी उपर से निशेता पूरी बोडी कोट तुश किता लंबे लंबे शास प्रसनना चिता हो करके दथ चिता हो करके पूरे स्लमा ही तुम करके जो करते हो पूरा परे किसी का नाम योग है कि रिलाक्स यह मिनिमाम योग हुआ है यह है योगिक जोगीन क्या बोलते इसको